नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम भारत के अर्थशास्त्र से जुड़े कुछ प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न क्रमांक 1, प्रथम पंचवर्षीय योजना में किस क्षेत्र को सर्वाधिक प्राथमिकता दी गई थी? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए, कृषि क्षेत्र को। प्रथम पंचवर्षीय योजना में सर्वाधिक प्राथमिकता कृषि क्षेत्र को दी गई थी। प्रश्न क्रमांक 2, बिक्री कर यानी सेल्स टैक्स कौन लगाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, राज्य सरकार। बिक्री कर यानी सेल्स टैक्स राज्य सरकार लगाती है। प्रश्न क्रमांक 3, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी, मुंबई। आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। प्रश्न क्रमांक 4, देश में कृषि एवं ग्रामीण विकास हेतु वित्त उपलब्ध कराने वाली सर्वोच्च संस्था कौन सी है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी, नाबार्ड। नाबार्ड देश में कृषि एवं ग्रामीण विकास हेतु वित्त उपलब्ध कराने वाली सर्वोच्च संस्था है। प्रश्न क्रमांक 5, किस प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां निवास करती है? और इस प्रश्न का सही जवाब है सी, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियां निवास करती है। प्रश्न क्रमांक 6, भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी तौर पर किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी, वित्त मंत्रालय द्वारा। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण सरकारी तौर पर वित्त मंत्रालय द्वारा प्रकाशित किया जाता है। प्रश्न क्रमांक 7, 1 रुपये के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? और इस प्रश्न का सही जवाब है बी, वित्त सचिव। 1 रुपये के नोट पर वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते हैं। प्रश्न क्रमांक 8, मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ क्या है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी, वृहत लघु एवं कुटीर उद्योगों का सह अस्तित्व। मिश्रित अर्थव्यवस्था यानी मिक्स्ड इकोनॉमी वृहत लघु एवं कुटीर उद्योगों का सह अस्तित्व है। प्रश्न क्रमांक 9, योजना आयोग के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में कितनी कैलोरी पोषण प्राप्त न करने वालों को गरीबी रेखा से नीचे माना जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, 2400 कैलोरी। योजना आयोग के अनुसार 2400 कैलोरी से कम पोषण प्राप्त करने वाले व्यक्तियों को ग्रामीण क्षेत्र में गरीबी रेखा से नीचे माना जाता है।
प्रश्न क्रमांक 10, शहरी क्षेत्रों में गरीबी के आकलन हेतु किस सूचकांक को आधार माना जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी औद्योगिक श्रमिकों के उपभोक्ता मूल्य सूचकांक। प्रश्न क्रमांक 11, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ की गई थी? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी 1 अप्रैल 1951 को। 1 अप्रैल 1951 को भारत में पहली पंचवर्षीय योजना प्रारंभ की गई थी। प्रश्न क्रमांक 12, आत्मनिर्भरता की प्राप्ति को सर्वप्रथम किस योजना का मुख्य उद्देश्य निर्धारित किया गया था? और इस प्रश्न का सही जवाब है चौथी आत्मनिर्भर की प्राप्ति को सर्वप्रथम चौथी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य निर्धारित किया गया था। प्रश्न क्रमांक 13, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी 1 जुलाई 1955 को। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण 1 जुलाई 1955 को किया गया था। प्रश्न क्रमांक 14, मुद्रा स्फीति की माप थोक मूल्य सूचकांक के आधार पर की जाती है। इसके लिए किस वर्ष को आधार वर्ष माना जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी 1993-94। प्रश्न क्रमांक 15, वर्ष 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में 1000 स्त्रियों पर पुरुषों की संख्या कितनी थी? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए 933। प्रश्न क्रमांक 16, देश का सबसे बड़ा वाणिज्य बैंक, लार्जेस्ट कॉमर्शियल बैंक कौन सा है? और इस प्रश्न का सही जवाब है option C SBI। State Bank of India देश का सबसे बड़ा कॉमर्शियल बैंक है। प्रश्न क्रमांक 17, केंद्र सरकार के बजट के चालू खाते में व्यय की सबसे बड़ी मद निम्न में से कौन सी है? और इस प्रश्न का सही जवाब है डी ब्याज भुगतान। प्रश्न क्रमांक 18, मानव विकास सूचकांक में शामिल किए जाते हैं। और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जीवन संभाव्यता, शिक्षा का स्तर तथा प्रति व्यक्ति आय सभी मानव विकास सूचकांक यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स HDI में शामिल किए जाते हैं। प्रश्न क्रमांक 19, सेवा क्षेत्र अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र को कहा जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी तृतीयक क्षेत्र। सेवा क्षेत्र अर्थव्यवस्था के तृतीयक क्षेत्र को कहा जाता है।
प्रश्न क्रमांक 20, अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र primary sector of Indian economy में किसे शामिल किया जाता है? और इस प्रश्न का सही जवाब है उपरोक्त सभी। पशुपालन, वन तथा मत्स्य पालन, इन सभी को अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र में शामिल किया जाता है। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। यदि यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इसी प्रकार के वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।